अब मैं यह टाटा का पत्थर इस रैकेट की उपर मारने वाला हूँ आज हम रिव्यू करेंगे मैक्स पोल्ड का अनदर प्रीमिम रैकेट विच इस गैलन टूर थैंक यू सो मच आपने मेरे को मैक्स पोल्ड की सूपर स्टाल 11 वीडियो बहुत प्यार दिया है अगर आपने सो गाइज रैकेट ना दो कलर में आता है एक आता है रेंबो एंड वाइट कलर में एक आता है ब्लैक कलर में इस दिस मॉडल कंस विदा हाइट टेंशन ऑफ 43 LBS वाव इसमें हमने मैक्स पोल्ड की MBS 90 की स्ट्रिंग लगाई है एड 30 LBS तो एक बर सका साउंड भी सुन लो सब्सक्राइब की बात कर तो इसमें 40T कारवन ग्रिफाइट उसके गया है विच इस गूट फॉर पावर एंड स्ट्रेंथ तो लेंट ऑज रैकेट इस 675 mm वेट अप इस रैकेट इस 85 ग्राम्स सो गाइज बैलेंस पॉइंट पॉइंट इस 300 mm विच इस एड हैड हैवी बै टेकनलोजी से यूज किया गया यहां पर प्लस यहां पर बहुत ही कूल सा ग्रोमेट्स लगे हुए है टोटल 76 ग्रोमेट्स है यहां पर हैट पर एंड यहां पर इस सिंगल पीस टी जॉइन रैकेट और यहां पर आपको मैक्स बोल्ट का लोगो भी दिख जाएगा इस रै रेंबो ब्लूइश कलर में प्लस यहां पर लिखा हुआ है डिजाइन इंजीनियर इन कोरिया और यहां पर बगल में आप देख सकते हो कोरिया प्लस थोड़ा सा हलका सा घुमाओगे तो यहां पर आपको तीन-चर स्वेदिफिकेशन में लिखी हुई है 40T फिर वेट लिखा हुआ 43 LBS आप इस राकेट को थोड़ा नीचे देख लेते हैं यहां पर बेसिकली कोरिया का लोगो लिखा हुआ है मैक्स पॉल्ड का भी लोगो है यहां पर श्टिकर है प्लस यहां पर एक चीज मिसिंग है जो की एनरजी बूश्टिंग कैप मिसिंग है आप एक्स साइस की बात करें तो इसका ग्रिप साइज है जी फाइव प्लस यहां पर नीचे में आप देख सकते हो सिल्वर कलर का मैक्स बोल्ड का लोगो भी लगा हुआ है तो किल लेवल प्लेयर्स की बात करें तो कंपनीज में कमिट करती है इंटरमीडियर्ट और प्रोफेशनल प की बात करें तो देखो फ़र्स्ट फिन हमारा रैकेट का यही था कि हमें थोड़ा सा यहेड हैवी लगा रैकेट बट इसमें क्या है ना फोरेंड बैक हैंड टैपिंग में हमें ज्यादा कोई इशू नहीं आए और हम लोग अराम से शॉट्स मार पा रहे थे तो अभी बै करते हैं नेट ड्रॉप्स के बारे में तो गाइस इस एरिया में हमें कोई भी इशू नहीं आया जहां पर भी हम लोग शॉट्स मार ना चाहते थे इट वस इजली हम लोग शॉट्स मार पा रहे तो अभी वीडियो में देख सकते हो मैंने और शनीक ने दोनों ने मिलके टे क्लियर लग रहे थे क्रिस्ट लग रहे थे और जहां भी हम चाह रहे थे वहीं पर लग रहे थे तो अबिक थम्स अप टू दी नेट ड्रॉप्स इस फोरेंड टॉसी के लिए हमें कोई दिक्कत नहीं आ रही थी इस रैकेट जनेरेट्स वेरी गुड़ पावर और टू हिट और बिल्कुल भी ना यहां पर प्रेशर नहीं आ रहा था बहुत ही मजा आया मार के इट वस वेरी वेरी क्लियर एंड क्रिस्ट गाइस थम्स अप टू फोर हैंड क्लियर तो गाइस चलो अब करते हैं फाइनल टेस्ट जो कि आपके भाई का सबसे फेवरेट है स् स्मैशेस की मैं क्या बताऊं इतनी तगड़ी पावर जनरेट करता है ना रैकेट की बहुत ही पावर से शॉट्स लग रहे थे थोड़ा सा मिरको यहां पे ना हैवी फील हुआ मैं जरूर बोलूँगा तो आप देख सकते हो स्मैशेस पूरे क्लीन निकल रहे थे मज़े ही आगया यार मतलब इतना पावर से मैं स्मैशेस मार रहा था ना की पीछे में श्रनिक मिरको बहुरा था कि धीरे मारो धीरे तो ओवराल स्मैशेस को लेकर अगर बात करें तो बहुत ही तगड़ी पाव जरूर मारते टाइम बट जिसकी टेकनीक्स एक्टम परफेक्ट है ना जो प्रोफेशनल प्लेयर से वो एक्टम जस्टिफाई कर सकते हैं तो स्लाइट हैवी आई फेल्ट बट पावर वाज वेरी गुड़ वेरी वेरी गुड़ तो गाइस थाम्स अप टूदी मर्प ऑफ दिस रैकेट इस 8,990 बट इटका जो सेलिंग प्राइस है ना वो एक बहुत ही अच्छा डिसकांटेट प्राइस में 5,000 वान ये 200 आपको मिल जाएगा मैं आपको बाइं लिंक डिस्रिप्शन में डाल दोंगा अगर जश्टिन केस मालो वेबसाइट में यह नह प्लेश के लिए पर्फेक्ट है जो कि प्रोफेशनली खेलते हैं डबल प्लेश के लिए मुझे रैकेट साही नहीं लग रहा है बिकॉज ये काफी मुझे हेवी लगा फील हूआ बट शिंगल प्लेयर्स के लिए जिसका प्रोफेशनली गेम बहुत अच्छा है उसके यह प्रोफेशनल प्लेयर्स है जो प्रॉपर टूर्नमेंट वगरा खेलते हैं और जिनकी गेम बहुत ही अच्छी है यह उनकी लिए मैं रेक्मेंट करना चाहता हूं So guys I hope you enjoyed this video if you like this video please like comment and share with all your badminton friends and drop a comment guys मैं हर एक कमेंट पढ़ता हूं and I reply back to you And guys thank you so much for your support this is Karan Sharma from Jodhpur signing off so guys thank you so much look after your family Jai Hind So guys अगर आपको इत्ती सी भी doubt है regarding Max Bolt का Superstar 11 यह वाली link को click करके आप देख सकते हो यह बहुत ही तगड़ा racket है ặc मापन कि अव दू वाली हुर इज तQue absolutely olmay यह मापन, स्रिव के चाहता हूं एक लाली Pbing bhagp Kroter ** करें